RattanIndia Power Limited. तो फ्रेंड, आज अपनी इस video में हम RattaninDia Power Ltd के स्टॉक के बारे में बात करेंगे। ये हमारी पेनी स्टॉक सीरीज का तीसरा स्टॉक है जो कि अपर सर्किट में है। तो फ्रेंड, आज अपनी इस video में हम जानने की कोशिश करेंगे कि अभी इस स्टॉक में बने रहना सही रहेगा, अभी खरीदना सही रहेगा या यहाँ से बेचकर निकल जाना चाहिए। तो ठीक है फ्रेंड, शुरू करते हैं। तो पहले एक नज़र इसके चार्ट पर डाल लेते हैं, फिर इसके फंडामेंटल्स की बात करेंगे। तो ये एक साल का चार्ट है, उसका आधा हिस्सा आपको हमने दिखाया है ताकि स्क्रीन में सही से फिट हो सके। तो आप यहाँ पर देखिए, ये जनवरी से यहाँ पर ये चार्ट है। यहाँ पर ये जो ऊपर टावर है ये ब्लू कलर के, ये नीचे यहाँ पर ये वॉल्यूम है इस स्टॉक में कि वॉल्यूम कितना आता है, और ब्लू कलर की लाइन इसके प्राइस को इंडिकेट करती है। ब्लैक कलर की line 200 day moving average line है और येलो कलर की लाइन यहाँ पर 50 डे मूविंग एवरेज लाइन को डिनोट करती है। तो फ्रेंड, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ये स्टॉक लगभग दो रुपये सत्तर पैसे और पैंसठ पैसे के बीच में कंसोलिडेट किया था और उसके बाद यहाँ से ये स्टॉक कंटिन्यू अपर सर्किट पर चला ये मई के बाद, और ये यहाँ पर इस स्टॉक ने नौ रुपये पच्चीस पैसे का हाई किया था पाँच जुलाई 2021 को। और नीचे यहाँ पर इस स्टॉक में जब इसके प्राइस का मूवमेंट ऊपर की तरफ हुआ था तो नीचे यहाँ पर ये टावर भी बड़े-बड़े थे, मीन्स यहाँ पर वॉल्यूम भी इस स्टॉक में अच्छा खासा आया था। तो अब यहाँ पर देख लेते हैं कि अब करंट में इसके चार्ट के हाल कैसे हैं। तो फ्रेंड, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये स्टॉक फिर यहाँ पर करेक्ट हुआ और ये यहाँ पर लगभग साढ़े तीन रुपये की रेंज का यहाँ पर लो किया इस स्टॉक ने यहाँ पर, और उसके बाद ये स्टॉक ऊपर की ट्रेजेक्टरी में आया और यहाँ पर हैवी वॉल्यूम इस स्टॉक में जनरेट हुए हैं और एक बार इसने रिवर्स लिया और अभी भी इस स्टॉक में काफ़ी अच्छे वॉल्यूम जनरेट हो रहे हैं और वॉल्यूम जनरेट होने के साथ साथ यहाँ पर इसका प्राइस एक्शन ऊपर की तरफ है। तो यहाँ पर फ्रेंड, जिस हिसाब से ट्रेंड इसका दिखता है इस स्टॉक का और जो अदर पेनी स्टॉक है वहाँ पर जो सर्किट लग रहे हैं उनको देखते हुए यहाँ पर लगता है कि इस स्टॉक में अपर सर्किट कंटिन्यू रह सकता है। तो फ्रेंड, ये रही इसके चार्ट की बात। हम इसके fundamental की बात और कर लेते हैं और देख लेते हैं कि fundamental कंपनी के कैसे हैं। तो ये आपके सामने कंपनी का कुछ fundamental डाटा है। तो आप यहाँ पर देखिए, कंपनी की मार्केट कैप क्या है, वो तीन हज़ार एक सौ अड़सठ करोड़ रुपए है। एक स्मॉल कैप कंपनी है और यहाँ पर स्टॉक का प्राइस टू अर्निंग रेशो यहाँ पर कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा है क्योंकि कंपनी का कोई अर्निंग नहीं है। मीन्स कंपनी यहाँ पर लॉस बुक कर रही है, लॉस मेकिंग कंपनी है। कंपनी के स्टॉक का करंट प्राइस पाँच रुपये नब्बे पैसे है, वहीं बुक वैल्यू माइनस में है। तो कंपनी के ऊपर इसका मतलब डेट अच्छा खासा है, अच्छा खासा कर्ज यहाँ पर कंपनी के ऊपर है क्योंकि कंपनी की बुक वैल्यू माइनस तीन रुपये छप्पन पैसे आ चुकी है। R O C return on capital employed पॉजिटिव दिखती है, लेकिन रिटर्न ऑन इक्विटी यहाँ पर ये माइनस में है फ्रेंड्स। मीन्स ये भी डिनोट करती है कि कंपनी काफ़ी लॉस जनरेट कर रही है, लॉस मेकिंग कंपनी है। और कंपनी के ऊपर डेट की बात करते हैं तो बारह हज़ार करोड़ रुपए से ऊपर है। मीन्स ये अपनी इक्विटी से तीन गुना से ज़्यादा है। तो यहाँ पर इस कंपनी के ऊपर जो डेट है इसको देखकर लगता है कि अब ये कंपनी डेट के नीचे दब चुकी है, ओवरबर्डन है इसके ऊपर डेट का कंपनी के, इस वजह से कंपनी प्रॉफिट भी जनरेट नहीं कर रही है। प्रमोट प्रमोटर की होल्डिंग चवालीस परसेंट से ज़्यादा है। इसके 52 वीक हाई लो देख लेते हैं तो इसके 52 वीक हाई रहे हैं नौ रुपये निन्यानवे पैसे, लो रहे हैं दो रुपये पच्चीस पैसे। अभी ये इसका जो करंट प्राइस है लगभग उसके बीच में ट्रेड कर रहा है। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं कि कंपनी के fundamental तो उतने अच्छे नहीं हैं, तो कंपनी लॉस मेकिंग है, कंपनी के ऊपर डेट अच्छा खासा है, लेकिन कंपनी का स्टॉक फिर भी अपर सर्किट पर है और नीचे काफ़ी वॉल्यूम जनरेट हो रहे हैं, हाई वॉल्यूम के साथ स्टॉक ऊपर की तरफ है। रीज़न क्या है, मार्केट में अभी कोई प्रॉफिट तो बन नहीं रहा है, मार्केट के हाल ख़राब है। तो जो रॉबिन इन्वेस्टर है, जो नए इन्वेस्टर अभी मार्केट में आए हैं, वो बेचैन होंगे तो वो पेनी स्टॉक की तरफ गए हैं और सभी पेनी स्टॉक में अभी अपर सर्किट लग रहे हैं। तो हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि यदि आपने इस स्टॉक में कोई पोजीशन बनानी है तो सोच समझ के अपने financial adviser से सलाह लेके ही कोई पोजीशन बनाए फ्रेंड्स, क्योंकि यहाँ पर यदि लोअर सर्किट लगने शुरू हुए तो यहाँ पर फिर निकलना भी मुश्किल होता है इन स्टॉक से। बाकी हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें। धन्यवाद।